हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट नाइन वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट नाइन वीडियो में प्रश्नावली 2.5 पे और क्वेश्चन नंबर है वन। करा उपयुक्त सर्वसमिकाओं के प्रयोग करके निम्नलिखित गुणनफल ज्ञात कीजिए। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। दिया हुआ है x प्लस फोर इंटू में x प्लस टेन। यहाँ पे हमें सर्वसमिका लगानी है तो हम लोग एक सर्वसमिका का प्रयोग कर सकते हैं। फॉर्मूला यहाँ पे बन जाएगा x प्लस ए इंटू में x प्लस बी हो तो इसका फॉर्मूला हो जाता है एक्स स्क्वायर प्लस का a plus b into x और प्लस का ए बी। अब आप कहोगे ये कहाँ से आया, तो कुछ नहीं, इसको मल्टीप्लाई करोगे ना तो यही आएगा। तो हम लोग यही सर्वसमिका यहाँ पे प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे जो हमारी सर्वसमिका है, आइडेंटिटी लिख देंगे या सर्वसमिका हिंदी में ही लिखते हैं, सर्व समिका, इसमें जो प्रयोग करेंगे उसके बारे में x plus a into x plus b बराबर में होगा x square plus a plus b into x plus a b. चलिए इसी तरह से तो यहाँ क्या हो जाएगा x प्लस फोर इंटू में x प्लस टेन बराबर में एक्स स्क्वायर प्लस ए और बी का वैल्यू यहाँ फोर और टेन है, ठीक है, तो फोर प्लस टेन इंटू में एक्स और प्लस फोर इंटू टेन, तो हो जाएगा यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस का फोर्टीन एक्स प्लस का फोर्टी। ये आपका आ गया आंसर, गुणनफल निकल गया। चलते अगला इसका सेकंड नंबर देखते हैं। तो सेकंड नंबर में भी यहाँ वही सर्वसमिका लगाएंगे। यह है x प्लस एट इंटू में x माइनस टेन, तो उसी फॉर्मूला के अनुसार यहाँ पे हम लोग इसे लिख सकते हैं x प्लस एट इंटू में x प्लस माइनस का दस, ये माइनस का दस ऐसे कर लेते हैं और फिर वही फॉर्मूला यहाँ पर लगा देते हैं। तो हो जाएगा x square plus a plus b into x और फिर प्लस का ए इंटू में बी, यही ना होता है। अभी आपने देखा, अभी आपको फॉर्मूला मैंने बताया था ना, x plus a into x plus b का x square plus a plus b into x और प्लस का ए बी। तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे माइनस का दो एक्स और माइनस का यहाँ अस्सी, समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं है। अगला भी सेम है, तीन नंबर इसी पे है। क्या दिया है, three x plus four into में थ्री एक्स माइनस फाइव, इसे हम लोग लिख सकते हैं three x plus four into में थ्री एक्स प्लस में माइनस का फाइव, ऐसे लिख सकते हैं ना, और यही फॉर्मूला लगा देते हैं तो हो जाएगा थ्री एक्स का स्क्वायर, देख रहे हैं ना एक्स स्क्वायर, एक्स के यहाँ थ्री एक्स है, प्लस ए प्लस बी यानी कि फोर प्लस माइनस फाइव और इंटू में एक्स, तो एक्स की जगह यहाँ थ्री एक्स है और प्लस का ए इंटू में बी, समझ गए ना, नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ घटेगा तो माइनस का वन आएगा, इंटू में थ्री एक्स और ये माइनस का बीस, यानी कि यहाँ पर अब आ जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस बीस। चलते हैं अब अगले पे, अगला देखते हैं इसका चार नंबर। इसके चार नंबर के लिए देखिए हमारे पास दिया है y square plus three by two और इंटू में y square minus three by two. तो हम लोग एक फॉर्मूला जानते ही हैं, सर्वसमीकरण जानते हैं ना, आइडेंटिटी ए प्लस बी और इंटू में ए माइनस बी होते हैं, किसका फॉर्मूला बन जाता है a square minus b square. तो उसी के अनुसार यहाँ पर क्या आ जाएगा y square plus three by two into में y square minus three by two बराबर में वाई स्क्वायर का स्क्वायर और माइनस थ्री बाई टू का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा वाई का पावर फोर माइनस का नाइन बाई फोर, समझ गए ना। चलिए अगला इसका पांच नंबर, तो सेम इसी फॉर्मूले पे है, देख लो थ्री माइनस टू एक्स है और इंटू में थ्री प्लस टू एक्स है, तो ये भी वही फॉर्मूले पे है। तो यहाँ हो जाएगा तीन का स्क्वायर माइनस दो एक्स का स्क्वायर, तो इसका नौ और इसका फोर एक्स स्क्वायर, समझ गए ना। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, कह रहा है सीधे गुना किए बिना निम्नलिखित गुणनफलों का मान ज्ञात कीजिए। पहला देखिए 103 गुना 107, तो डायरेक्ट गुना नहीं करना है, इसको हम लोग फॉर्मूले के आधार पर ही बनाएंगे। इसे हम लोग 100 प्लस तीन लिख देते हैं और गुना में इसे 100 प्लस सात लिख देते हैं। या तो सिंपली आप यहाँ गुना कर लो एक एक करके, या अभी मैंने जो फॉर्मूला बताया था ना आपको x plus a into x plus b बराबर में एक्स स्क्वायर प्लस का ए प्लस बी इंटू में एक्स प्लस का ए बी, ये फॉर्मूला लगा दो, और नहीं तो सिंपली आप गुना भी कर सकते हो। तो ये फॉर्मूला लगाओगे तो हो जाएगा 100 का स्क्वायर प्लस तीन प्लस सात इंटू में सौ, ठीक है, और फिर प्लस में तीन गुना सात, तो ये हो जाएगा एक के ऊपर चार जीरो लग जाएगा, सात तीन दस हो जाएगा, दस में सौ से गुना होगा तो एक हजार और ये इक्कीस, तो आ जाएगा यहाँ पे यही ना आएगा आपका वन वन जीरो टू वन। या हम ऐसे भी बना सकते थे, इसके बाद हम लिखते सौ गुना में यह, फिर प्लस देकर तीन गुना में सौ प्लस सात, फिर से ये मतलब एक बार इसके साथ इसको गुना, फिर इसके साथ इसको गुना, तो यहाँ आ जाएगा दस हजार प्लस सात सौ प्लस तीन सौ प्लस सात, ये इक्कीस, यही आएगा जोड़ने पे one one zero two one. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी बना सकते हैं और ऐसे भी बना सकते हैं, जो आपको आसान लगे। चलिए अब यहाँ इसका सेकेंड नंबर देखिए, दिया है पंचानवे गुना छियानवे, तो दो तरीका है, या तो नब्बे प्लस पाँच और यहाँ पे नब्बे प्लस छः कर दो, या ऐसे भी कर सकते हैं सौ माइनस पाँच और गुना में सौ माइनस चार, अब यहाँ गुना कर दो या फॉर्मूला लगा दो, तो सौ गुना में सौ माइनस चार और माइनस का पाँच गुना में सौ माइनस चार। अब यहाँ पे सॉल्व करते हैं तो यहाँ दस हजार हो जाएगा, माइनस का चार सौ माइनस का पाँच सौ और प्लस का दस दूना बीस, तो ये आ जाएगा दस हजार बीस में से नौ सौ घटा देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, नौ सौ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दस हजार बीस में से दस हजार बीस में से नौ सौ घटा देंगे तो यहाँ आ जाएगा नौ हजार एक सौ बीस। समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब इसका तीन नंबर देखिए, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको हम लोग आसानी से बना सकते हैं। एक सौ चार गुना में छियानवे दिया है ना, चलिए देखते हैं। एक सौ चार गुना में छियानवे, तो इसे मैं लिख सकता हूँ कि सौ प्लस चार और छियानवे को लिख सकता हूँ सौ माइनस चार। ये तो फॉर्मूले पे सेट हो गया, ए प्लस बी और इंटू में ए माइनस बी। तो ये किसका फॉर्मूला बनता है, A square minus B square का। ये ना आइडेंटिटी मैंने आपको बता रखी है, तो इसी के अनुसार यहाँ हो जाएगा सौ का स्क्वायर और माइनस का चार का स्क्वायर, यानी कि ए दस हजार माइनस में चार का स्क्वायर सोलह, तो आ जाएगा नौ हजार नौ सौ चौरासी। समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलते अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन तीन नंबर का आ रहा है कि उपयुक्त सर्वसमिका का प्रयोग करके निम्नलिखित का गुणनखंड कीजिए। चलिए हम लोग इसका गुणनखंड करते हैं। तो हम लोग देखो यहाँ पे फॉर्मूला किसका किसका यूज करने वाले हैं। पहला वाला देखिए दिया है नाइन एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स वाई प्लस का वाई स्क्वायर। तो हम लोग यहाँ सर्वसमिका किसका प्रयोग है, तो देख रहे हैं ये स्क्वायर में है, तो यहाँ पे देखो ये तीन का स्क्वायर हो जाएगा और ये वाई का स्क्वायर है, तो A square plus B square और बीच में जो है टू ए बी के फॉर्म में तोड़ो, टू इंटू में थ्री एक्स और इंटू में वाई। देखो गुना होगा तो छः वाई आ जाएगा कि नहीं, छः एक्स वाई आ जाएगा। तो A square plus two A B plus B square, यही ना फॉर्मूला यहाँ लग रहा है। तो हम लोग जानते हैं A square plus two A B plus B square किसका फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यही ना होता है जी, यही सर्वसमिका हम लोग जानते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या होगा, थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। अब इसी को चाहो तो दो बार लिख दो, थ्री एक्स प्लस वाई और इंटू में थ्री एक्स प्लस वाई। चलिए अब अगला क्वेश्चन इसका सेकेंड नंबर देखते हैं। सेकेंड नंबर इसका देखिए, सेकेंड नंबर में दिया है फोर वाई स्क्वायर माइनस का फोर वाई प्लस वन। इसे मैं लिख सकता हूँ टू वाई का होल स्क्वायर प्लस का वन का स्क्वायर, तो A square plus B square minus two, ये ए के जगह पे टू वाई है और बी के जगह पे वन है, इंटू करोगे तो ये आ जाएगा कि नहीं। तो यहाँ फॉर्मूला सेट हो रहा है A square minus two A B plus B square वाला, ये किसका फॉर्मूला होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो इसी के इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, ए की जगह टू वाई है और बी की जगह वन है। अब इसी को दो बार लिख देंगे, टू वाई माइनस वन और इंटू में टू वाई माइनस वन। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन थर्ड पे। चलिए अब इसका थर्ड नंबर देखिए, X square minus Y square by सौ दिया है, तो इसे हम लोग एक्स स्क्वायर माइनस इसे वाई बाई टेन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। तो यहाँ फॉर्मूला किसका दिख रहा है, A square minus B square का। क्या होता है, इसको हम लोग लिखते हैं ए प्लस बी और इंटू में ए माइनस बी, यही ना फॉर्मूला जानते हैं हम लोग। तो इसी को यहाँ लगा देते हैं तो हो जाएगा एक्स प्लस वाई बटा टेन और इंटू में एक्स माइनस वाई बटा टेन। समझ गए। चलते अब अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, कह रहे उपयुक्त सर्वसमीकाओं का प्रयोग करके निम्नलिखित में से प्रत्येक का प्रसार कीजिए। पहला देखते हैं, दिया है x plus two y plus का फोर जेड का होल स्क्वायर। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं a plus b plus c का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे हो जाएगा x plus two y plus four z का होल स्क्वायर बराबर में x का स्क्वायर प्लस टू वाई का स्क्वायर प्लस फोर जेड का स्क्वायर प्लस का टू, ए के जगह पे x है और b के जगह पे टू वाई है, प्लस टू बी के जगह पे यहाँ टू वाई है और c के जगह पे फोर जेड है, प्लस टू सी के जगह फोर जेड है और ए के जगह पे x है। तो यहाँ आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का फोर वाई स्क्वायर प्लस का सोलह जेड स्क्वायर और प्लस का फोर एक्स वाई प्लस का दो दूना चार, चार चौका सोलह वाई जेड और प्लस का आठ जेड एक्स या एक्स जेड भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये इसका विस्तार हो गया। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पर। इसमें अब अगला देखते हैं, इसमें का थर्ड नंबर देख लीजिए, चलिए ना थर्ड ही देखते हैं, सब देखने की जरूरत नहीं है। माइनस का टू एक्स प्लस का थ्री वाई और प्लस का टू जेड का होल स्क्वायर। तो हमने इसका भी फॉर्मूला देखा था, माइनस का ए प्लस का बी और प्लस का c whole square, a square plus b square plus c square minus का टू ए बी प्लस का टू बी सी माइनस का टू सी। यही ना मैंने आपको बताया था, ये माइनस प्लस मैंने समझा रखा था कैसे इसी के अनुसार चलेंगे। ए माइनस में है, बी प्लस में है, तो इसलिए प्लस माइनस माइनस हो गया, दोनों बी और सी प्लस में इसलिए यहाँ प्लस आ गया, फिर यहाँ ए माइनस में था तो ए यहाँ माइनस में आ गया, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ लगाते हैं, minus two x plus three y plus two z का होल स्क्वायर बराबर में हो जाएगा माइनस टू एक्स का स्क्वायर प्लस थ्री वाई का होल स्क्वायर, ठीक है, और प्लस का टू जेड का whole square minus two, a के जगह पे टू एक्स है और बी के जगह पर यहाँ पर क्या है, थ्री वाई है। अब आप सोच रहे हो कि सर ये माइनस आपने कहाँ छोड़ दिया, इसमें क्यों नहीं लिया। देखो यहाँ फॉर्मूले में देखो ना, ये माइनस यहाँ आ जा रहा है, अगर यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस ये आ जा रहा है, तो वही माइनस यहाँ आ गया है, ठीक है। Plus two three y into में टू जेड और minus two two z into में टू एक्स। अगर आप यहाँ माइनस देते हो ना तो यहाँ प्लस में लेना पड़ता है, यानी इसके पहले वाला फॉर्मूला लगाना पड़ता। फोर एक्स स्क्वायर प्लस का नाइन वाई स्क्वायर प्लस का फोर जेड स्क्वायर माइनस का बारह एक्स वाई प्लस का बारह वाई जेड ठीक है, प्लस का बारह वाई जेड और माइनस का आठ जेड एक्स या एक्स जेड। समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं है। और नहीं तो आप A plus B plus C वाला ही लगा दो, ये लगा दो, और यहाँ जैसे ये माइनस यहाँ लगा रहे ना, तो यहाँ भी आप क्या करते, यहाँ प्लस देते और यहाँ ब्रैकेट के अंदर यहाँ माइनस आ जाता, यहाँ प्लस देते और यहाँ ब्रैकेट के अंदर माइनस आ जाता, तो फिर आपको सॉल्व करने पे यही प्राप्त हो जाएगा, प्लस माइनस में प्लस माइनस माइनस, ठीक है। तो आप इस तरह से भी आप चल सकते हो। आप सीधे प्लस वाला ही फॉर्मूला लगाते हैं, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, जहां जहां ए है वहां पे माइनस का टू एक्स रखते हैं, जैसे यहाँ रखा है, यहाँ रखा है, यहाँ रखा है, तो आपको ज्यादा फॉर्मूले याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ प्लस वाला ही याद करेंगे तो हमारा काम हो जाएगा। वैसे तो बाकी भी याद करने की जरूरत नहीं है, वो मैंने आपको समझा रखा है, सब एक ही तरह है, बस प्लस माइनस का अंतर है। जैसे अब इसमें का चार नंबर देखिए, इसका चार नंबर मैं क्या करता हूँ, three A minus seven B minus C का होल स्क्वायर, यही ना है, तो मैं प्लस वाला ही फॉर्मूला लगा के इसको दिखाता हूँ आपको, A plus B plus C का होल स्क्वायर वाला, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ये ना होता है। चलिए तो मैं इसे लिख देता हूँ थ्री ए प्लस माइनस का सेवन बी और प्लस माइनस का सी का होल स्क्वायर। तो अब इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट करता हूँ, थ्री ए का whole square plus minus seven B का होल स्क्वायर, ठीक है, और फिर प्लस माइनस सी का होल स्क्वायर प्लस टू ए के जगह पे थ्री ए और बी की जगह माइनस का seven B plus two B के जगह माइनस का सेवन बी और सी के जगह माइनस का सी, ठीक है, प्लस टू सी के जगह माइनस का सी और ए के जगह पे थ्री ए। चलिए सॉल्व करते हैं, नाइन ए स्क्वायर प्लस का सात का स्क्वायर उनचास प्लस का हो जाएगा, उनचास B square plus C square, सात तिया इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस, माइनस का बयालीस ए बी, ठीक है, यहाँ पे देखो सात दूना चौदह और माइनस माइनस प्लस चौदह बी सी और माइनस हो जाएगा प्लस माइनस माइनस तीन दूना छः सी ए या ए सी भी लिख सकते हैं। तो हमने कर दिया देखो प्लस वाले पे, नहीं तो हम लोग यहाँ पर a minus B minus C का होल स्क्वायर वाला जो फॉर्मूला बता रखा है उसको भी लगाकर आप बना सकते हैं। अब चलिए इसमें का एक और छह नंबर देख लेते हैं। चलिए इसमें का छह नंबर देखिए, दिया है one by four A minus one by two B और प्लस वन का होल स्क्वायर। फार्मूला प्लस वाला ही लगाओ, बेहतर लग रहा है। A plus B plus C का whole square, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, यही ना होता है। अब इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे रखेंगे one by four A plus minus one by two B और प्लस का वन का होल स्क्वायर, तो यहाँ हो जाएगा वन बाई फोर ए का होल स्क्वायर plus minus one by two b का होल स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू ए के जगह पे one by four a, b के जगह पे माइनस का वन बाई टू बी, ठीक है, समझ रहे ना, प्लस टू बी के जगह minus one by two b और सी के जगह पे यहाँ वन, प्लस का टू सी के जगह वन और ए के जगह वन बाई फोर ए। चलिए सॉल्व करते हैं। एक बट्टा में सोलह ए स्क्वायर प्लस में एक बट्टा में चार बी स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन होगा। यहाँ देखो ना दो से दो ये कट जाएगा, माइनस का एक बट्टा चार, ये ए ऊपर ना है, मैंने गलती से नीचे लिख दिया है, एक बट्टा चार ए बी, ठीक है, समझ रहे हैं ना। फिर आपका यहाँ देखो टू से टू कट जाएगा, माइनस का बी बचेगा, यहाँ ये कटेगा दो बार में, तो यहाँ बच जाएगा आपका ए बाई टू प्लस का, समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, तो बन गया यह भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, यहाँ गुणनखंड करना है। पहला क्वेश्चन देखिए दिया है फोर एक्स स्क्वायर प्लस का नाइन वाई स्क्वायर प्लस का सिक्सटीन जेड स्क्वायर प्लस का ट्वेल्व एक्स वाई माइनस का ट्वेंटी फोर वाई जेड और माइनस का सिक्सटीन एक्स जेड। चलिए अब इसको सेट करते हैं। यहाँ देखो आप ध्यान से, यहाँ आप देख रहे हैं इसमें कि यहाँ माइनस में है, यहाँ माइनस में है, तो हमें पकड़ना होगा पहले कि एक्स वाई जेड में से कौन कौन सा टर्म माइनस में हो सकता है। तो यहाँ देख रहे हैं हम लोग कि यहाँ जेड है, यहाँ भी जेड है, दोनों जगह जेड है, तभी ये माइनस में हो रहा है। इसका मतलब कि इसमें जेड वाला टर्म किसमें होगा, माइनस में होगा। बात को पकड़ो, यहाँ माइनस आना है, यहाँ माइनस आना, और दोनों जगह जेड वाला टर्म है, यहाँ तो वाई है, यहाँ एक्स है, सेम कौन सा मिल रहा है, जेड वाला टर्म, यानी कि जेड वाला टर्म इसमें माइनस में होगा। ये आपको पकड़ लेना है यहाँ से। अब देखिए इसे आप लिखो टू एक्स का होल स्क्वायर, इसे थ्री वाई का होल स्क्वायर, और यहाँ पे इसे लिखो माइनस का फोर जेड का होल स्क्वायर। ये माइनस में मैंने क्यों दिया, यहाँ से मैंने पकड़ा। फिर प्लस टू ए बी यानी कि टू एक्स और इंटू में थ्री वाई, फिर प्लस टू बी सी यानी कि इंटू में थ्री वाई और इंटू में माइनस का फोर जेड, और प्लस का टू सी ए, तो सी के जगह पर यहाँ पर है माइनस का फोर जेड और ए के जगह पे है टू एक्स। अब देखो इसमें इंटू करोगे तो माइनस का सोलह एक्स जेड आ जाएगा, यहाँ पे माइनस का चौबीस एक्स वाई जेड आ जाएगा, आ जाएगा ना जी। तो ये फॉर्मूले पे सेट हो रहा है किसका, a plus b plus c के होल स्क्वायर पे, क्योंकि a square plus b square plus two a b, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, उसी पे हो रहा है, यानी कि two x plus three y plus minus का फोर जेड का होल स्क्वायर। अब देखो यहाँ प्लस माइनस माइनस ना हो जाएगा, यानी कि यह two x plus three y minus four z का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो इसी को दो बार में लिख सकते हैं, Two x plus three y minus four z और इंटू में two x plus three y minus का फोर जेड। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर इसका सेकेंड नंबर दिया हुआ है two x square plus y square plus आठ जेड स्क्वायर माइनस का दो रूट दो एक्स वाई प्लस का चार रूट दो वाई जेड और माइनस का आठ एक्स जेड। तो देखो यहाँ और यहाँ वाला माइनस होने का मतलब है कि दोनों में एक्स कॉमन दिख रहा है, यानी कि एक्स वाला टर्म यहाँ माइनस में होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसे माइनस रूट टू एक्स का होल स्क्वायर कर देंगे, स्क्वायर करोगे तो यही आ जाएगा, प्लस वाई स्क्वायर और प्लस इसे कर देंगे दो रूट दो जेड का होल स्क्वायर। ये माइनस में क्यों किए, क्योंकि यहाँ देख लो इसी की वजह से यहाँ माइनस आ रहा है, इसलिए इसे माइनस में कर दिए। तो minus two root x minus root two x का होल स्क्वायर, स्क्वायर करेंगे तो प्लस एम हो जाएगा, प्लस टू ए के जगह पे माइनस का रूट दो एक्स और बी के जगह y plus two b c यानी बी के जगह पे वाई और सी के जगह पे two root two z plus two c a यानी कि टू रूट टू जेड और इंटू में इंटू में माइनस का रूट दो एक्स। देखो इसमें गुना करोगे तो रूट दो में रूट दो से गुना होगा दो, दो दूना चार दूना आठ, माइनस का आठ एक्स जेड आ जाएगा। इसको भी गुना करोगे तो यह आ जाएगा, इसको भी गुना करोगे तो यह आ जाएगा। यानी ये फॉर्मूले पे सेट हो रहा है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. किसका फॉर्मूला आता है, तो a plus b plus c का होल स्क्वायर, ठीक है। इसी को दो बार लिख देंगे, माइनस का root two x plus y plus का टू रूट टू जेड, फिर माइनस का root two x plus y plus का टू रूट टू जेड। समझे ना, कोई दिक्कत है इसमें नहीं है। चलते अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, क्या निम्नलिखित घनों को प्रसरित रूप में लिखिए। चलिए इसको सॉल्व करना है। पहला दिया है टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब, तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, क्या होता है जी, तो फॉर्मूला होता है इसका ए क्यूब प्लस में बी क्यूब प्लस का three a square b plus का थ्री ए बी स्क्वायर। इसी के अकॉर्डिंग इसको सजाते हैं, टू एक्स प्लस वन का होल क्यूब बराबर में हो जाएगा टू एक्स का क्यूब प्लस का वन का cube plus three a square यानी टू एक्स का स्क्वायर इंटू में बी और प्लस थ्री ए के जगह पे टू एक्स और बी के जगह वन का स्क्वायर। तो यहाँ पे हो जाएगा आठ एक्स क्यूब प्लस का वन का क्यूब वन, यहाँ पे दो का स्क्वायर चार, चार तीन बारह एक्स स्क्वायर प्लस का छः एक्स। तो इसको आप सजा के लिख सकते हैं आठ एक्स क्यूब प्लस का बारह एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस वन, ऐसे हम लोग इसे लिख सकते हैं, समझ रहे हैं ना। चलिए अब इसका सेकेंड नंबर देखिए। सेकेंड नंबर में दिया हुआ है two a minus three b का होल होल क्यूब।
होल क्यूब। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होता है, A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square, यही ना। तो हो जाएगा two A minus three B का होल क्यूब बराबर में टू ए का क्यूब माइनस थ्री बी का cube minus three A square यानी टू ए का स्क्वायर और बी के जगह पे three B plus three A के जगह पे टू ए और बी के जगह पे थ्री बी स्क्वायर है तो स्क्वायर दे देंगे। आठ ए क्यूब माइनस का सत्ताईस बी क्यूब, समझे ना, और माइनस का यहाँ दो का स्क्वायर चार और तीन तीन नौ नौ चौका छत्तीस ए स्क्वायर बी प्लस तीन का स्क्वायर नौ और तीन दूना छः, छः नौ चौवन ए बी स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन इसके थर्ड नंबर पे। क्वेश्चन नंबर इसका थर्ड देखिए, दिया हुआ है three by two x plus one का होल क्यूब। यहाँ भी वही ए प्लस बी का होल क्यूब वाला फॉर्मूला लगा दो, ए क्यूब प्लस का B cube plus three A square B और प्लस का थ्री ए बी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा three by two x plus one का होल क्यूब बराबर में थ्री बाई टू एक्स का क्यूब प्लस वन का क्यूब प्लस थ्री इंटू में थ्री बाई टू एक्स का स्क्वायर इंटू में वन प्लस थ्री इंटू में three by two x into में वन का स्क्वायर। तो यहाँ पे हो जाएगा सत्ताईस बटा आठ एक्स क्यूब, वन का क्यूब वन ही होगा, और प्लस यहाँ तीन का स्क्वायर नौ, नौ तीन सत्ताईस बटा दो, दो का स्क्वायर चार एक्स स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ हुआ, नौ दूना नौ तीन सत्ताईस हो गया और दो का स्क्वायर चार हुआ, प्लस में यहाँ नौ बटा में दो एक्स, यही ना आएगा। चलिए इसको सजा देते हैं, सत्ताईस बटा आठ एक्स क्यूब प्लस सत्ताईस बटा में चार एक्स स्क्वायर प्लस का नाइन बाई टू एक्स और प्लस में वन, इसको सजा के लिख दिया मैंने। चलते हैं अगले क्वेश्चन इसके फोर नंबर पे। चलिए इसका फोर नंबर देखिए क्या है, दिया हुआ है x minus two by three y का होल क्यूब। तो यहाँ वही ए माइनस बी का होल क्यूब लगेगा। क्या होता है, a cube minus b cube minus three a square b plus का थ्री ए बी स्क्वायर, यह होता है फॉर्मूला। तो यही लगाते हैं यहाँ पर, x minus two by three y का होल क्यूब, तो यहाँ हो जाएगा x का cube minus two by three y का cube minus three x square into में three by two by three है ना, two by three two by three y plus का थ्री ए के जगह पे x और b के जगह पे यहाँ आ जाएगा two by three x two by three y का होल स्क्वायर।
यहाँ एक्स क्यूब माइनस का आठ बट्टा में सत्ताईस वाई क्यूब माइनस का थ्री से थ्री यहाँ कट जाएगा, टू एक्स स्क्वायर वाई और प्लस का यहाँ देखो चार बट्टा नौ होगा, काटेंगे तो चार बट्टा तीन हो जाएगा एक्स वाई स्क्वायर। ये आपका आंसर आ गया, समझ गए ना। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे इन करते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir. और तीसरा है हमारा रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे संबंधित नोट्स के लिए गूगल पे जाके सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in. यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।